गाइस, आज इस वीडियो में हम MP ADPO का पार्ट सिक्स वीडियो देखने वाले हैं और इसके पहले पार्ट वन से लेकर पार्ट फाइव जो मैंने वीडियो अपलोड कर रखा है वो मध्य प्रदेश ज्योग्राफी के ऊपर जीके क्वेश्चन है। तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप चैनल के ऊपर जाकर प्लेलिस्ट में MP ADPO exam के नाम से बना होगा, वहाँ आप प्ले प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं और साथ में आई बटन पर क्लिक करके भी वो सारे वीडियो को आप देख सकते हैं। और अगर आप भी इस फॉर्म को अप्लाई किए हुए हैं और एग्ज़ाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हमारे चैनल के ऊपर आपके लिए स्पेशल सीरीज़ स्टार्ट हो चुका है जो आप सभी के लिए एग्ज़ाम के लिए हेल्पफुल होंगे। तो आप सारे वीडियो को देख लीजिए और साथ में चैनल से जुड़ने के लिए SUBSCRIBE कर लीजिए और इस वीडियो को दूसरे कैंडिडेट्स के पास, छात्र के पास ज़रूर SHARE करें ताकि वो भी यहाँ से जुड़ सके और एग्ज़ाम का प्रिपरेशन सही तरीके से कर सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और आज इस वीडियो में हम इतिहास, जो आप सभी को क्वेश्चन में एग्ज़ाम में आएंगे इतिहास से क्वेश्चन, जीके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वहाँ उस चैप्टर के अंतर्गत हमें मध्य प्रदेश की कला एवं संस्कृति जानना है। तो हम इस पे आज टॉपिक, इस टॉपिक के ऊपर एमसीक्यू करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर हमारे पास फर्स्ट नंबर में क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के प्रसिद्ध सांची के स्तूप की संरचना कैसी है? तो इसका आंसर होगा अर्धवृत्ताकार। सेकेंड क्वेश्चन है, सांची के स्तूप का संबंध किस काल से है? करेक्ट आंसर होगा मौर्य काल व मौर्योत्तर काल से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के सतना में स्थित भरहुत के स्तूप की रेलिंग में आकृति निर्मित है, कमल की डिज़ाइन है और यक्ष की प्रतिमा और नहाता हुआ हाथी। तो जो मध्य प्रदेश में सतना में स्थित भरहुत स्तूप है उसके रेलिंग में जो डिज़ाइन किया हुआ है वो कमल का डिज़ाइन किया गया है और यक्ष का प्रतिमा है और वहाँ नहाते हुए जो हाथी है उनका भी डिज़ाइन उस रेलिंग में किया हुआ है। फोर्थ क्वेश्चन नंबर है, उर्सलिंग एवं अंतराल किस स्थापत्य की विशेषता है? आंसर होगा बुंदेलखंड स्थापत्य। तो गाइज आपको जो मैं ये क्वेश्चन आंसर करवा रहा हूँ आप इसे राइट डाउन कर लीजिए अपने कॉपी में ताकि आपको एग्जाम के टाइम में रिवीजन करने में हेल्पफुल हो। और इस वीडियो को कंप्लीट देखें और साथ में इस वीडियो को SHARE भी कर दें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर फाइव है, ब्रह्मा विष्णु महेश आदि देवताओं की प्रतिमाएं किस मंदिर स्थापत्य का उदाहरण है? करेक्ट आंसर होगा कंदरिया महादेव मंदिर। डेट मीन्स कंदरिया महादेव मंदिर में ब्रह्मा विष्णु महेश ये सब सारी देवताओं को जो है प्रतिमा वहाँ पे स्थापित किया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका में बिकने वाली मूर्ति राम दरबार के मूर्तिकार कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा दिनेश शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेम और विरह में पड़ी स्त्री का चित्र की गुफाओं की चित्रकारी को दर्शाता है। करेक्ट आंसर होगा बाघ की गुफाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोधिसत्व पद्मपाणि का चित्र किन गुफाओं का विशेषता है? करेक्ट आंसर होगा बाघ की गुफाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भरथरी किस क्षेत्र का लोक ज्ञान है? इसका करेक्ट आंसर होगा मालवा।
क्वेश्चन नंबर टेन है, अल्लाह ज्ञान गायन के प्रमुख वाद्य यंत्र है। करेक्ट आंसर होगा ढोलक नगाड़े। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गरबा गरबी लोक गायन किस क्षेत्र में प्रसिद्ध है? करेक्ट आंसर होगा निमाड़ में, निमाड़ क्षेत्र में प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निमाड़ क्षेत्र में गाया जाने वाला मासान्य लोकगीत किस अवसर में गाया जाता है? करेक्ट आंसर होगा इसका मृत्यु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा लोक गायन निमाड़ क्षेत्र से संबंधित है? नाथपंथी। नाथपंथी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृदिंग मृदंगा और झांझ के साथ उच्च स्वर में गाया जाने वाले लोक गायन है। करेक्ट आंसर होगा संत सिंगाजी भजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस लोक गायन में अखाड़े होते हैं? करेक्ट आंसर होगा कलगी तुर्रा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेलो लोकगीत किस क्षेत्र का लोक गायन है? करेक्ट आंसर होगा मालवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा लोक गायन गद्य और पद्य दोनों शैली में गाया जाता है? करेक्ट आंसर होगा बरसाती वार्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मालवा क्षेत्र में हीड़ गायन की प्रथा किस माह में आयोजित आयोजित होती है? करेक्ट आंसर होगा इसका श्रवण में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्री प्रहलाद सिंह किस लोक गायन हेतु प्रसिद्ध है? करेक्ट आंसर होगा निर्गुणा गायन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुरुज बाय खांडे का संबंध किस लोक गायन से है? करेक्ट आंसर होगा भरथरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बधाई नृत्य किस क्षेत्र में लोक नृत्य है? करेक्ट आंसर होगा बुंदेलखंड क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कनाडा नृत्य किस जाति के लोगों द्वारा किया जाता है? करेक्ट आंसर होगा धोबी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निमाड़ क्षेत्र का डंडा नाच मुख्यतः किसके द्वारा किया जाता है? करेक्ट आंसर होगा कृषकों द्वारा। It means Nimar क्षेत्र में जो डंडा नाच जो होता है वो कृषक कृषि के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माडलाया किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? करेक्ट आंसर होगा मालवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निमाड़ क्षेत्र का फेफरिया लोक नृत्य किस अवसर में किया जाता है? इसका करेक्ट आंसर होगा विवाह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ढाक वाग यंत्र किस लोक नृत्य में प्रयोग किया जाता है? करेक्ट आंसर होगा काठी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झोला तथा झालरिया किस लोक नृत्य की शैलियाँ हैं? करेक्ट आंसर होगा गणगौर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मटकी नृत्य किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? करेक्ट आंसर होगा मालवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आड़ा खाड़ा व रजवाड़ी किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? करेक्ट आंसर होगा मालवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बघेलखंड का लोकगीत घोटुल घाटा किस अवसर में गाया जाता है? करेक्ट आंसर होगा मृत्यु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेदवती शैली के लोकगीत का संबंध किस लोक गायन से है? करेक्ट आंसर होगा पंडवानी। तो गाइस I hope आप राइट डाउन इसे कर रहे होंगे और इसे आप वीडियो को कंप्लीट देखें ताकि आपके जो एग्ज़ाम में ADPO Exam में आएंगे तो आप इसे सही से अपना जो है उत्तर दे पाएँ। तो इस वीडियो को कंप्लीट देख लीजिए, इसमें टोटल मैं आज हंड्रेड क्वेश्चन करवाऊंगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी टू नंबर है, प्रसिद्धि लोक गायक तीजन बाई का संबंध किस लोकगीत से है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा पंडवानी से।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंडवानी लोकगीत का संबंध किस क्षेत्र से है? इसका करेक्ट आंसर होगा बघेलखंड क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोस लोकगीत किस क्षेत्र में गाया जाता है? करेक्ट आंसर होगा बघेलखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बघेलखंड में प्रचलित फाग गायन में मुख्य भागीदारी किसकी होती है? इसका करेक्ट आंसर होगा पुरुषों। That means Baghelkhand में जो फाग गायन का प्रचलित वहाँ पे जो होता है वहाँ पे पुरुषों के द्वारा ज़्यादा भाग लिया जाता है इस गायन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुंदेलखंडी लोकगीत लमटेरा को अन्य किस नाम से जाना जाता है? करेक्ट आंसर होगा भोला गीत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस लोकगीत में महाभारत की कथाएं गाई जाती है? इसका करेक्ट आंसर होगा वैरायटी गायन। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, किस लोकगीत का विषय वस्तु राधा कृष्ण के प्रेम प्रसंग में आधारित होती है? करेक्ट। नेक्स्ट है, जगदेव का पुआरा कहाँ का लोकगीत है? करेक्ट आंसर होगा बुंदेलखंडी। नेक्स्ट है, बघेलखंड में प्रचलित लोक गायक लोकगीत बसदेवा किस जाति द्वारा गाया जाता है? करेक्ट आंसर होगा हरबोले जाति के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिरहा गायन किस क्षेत्र से संबंधित है? तो बघेलखंड से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माच के प्रमुख वाद्य यंत्र कौन से है? तो इसका भी करेक्ट आंसर होगा ढोलक सारंगी, ढोलक सारंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के लोक नाटक मार्च का प्रणेता किस किसे कहा जाता है? करेक्ट आंसर होगा बाल मुकुंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की भारिया जनजाति का लोकप्रिय नृत्य कौन सा है? करेक्ट आंसर होगा भड़म। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दहका किस जनजाति का लोक नृत्य है? करेक्ट आंसर होगा कोल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डांडरिया नृत्य मध्य प्रदेश की किस जनजाति द्वारा किया जाता है? करेक्ट आंसर होगा बेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा एक उरांव जनजाति का लोक नृत्य है? करेक्ट आंसर होगा पूजा नृत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनजातियों में लोकप्रिय दोहा नृत्य किया जाता है। करेक्ट आंसर होगा स्त्रियों द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टिकरोवा वाद्य यंत्र किस लोक नृत्य में प्रयोग किया जाता है? करेक्ट आंसर होगा कहरवा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रीना नृत्य किस जनजाति के पारंपरिक नृत्य है? करेक्ट आंसर होगा गोंडा। नेक्स्ट क्वेश्चन है fifty number one, question number fifty one, राय किस क्षेत्र का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? करेक्ट आंसर होगा बुंदेलखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कथक के समान परिचालन किस लोक नृत्य की विशेषता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ढिमराई नृत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परधोनी नृत्य किस जाति के लोगों के द्वारा किया जाता है? करेक्ट आंसर होगा बेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा लोक नृत्य बघेलखंड क्षेत्र में किया जाता है? करेक्ट आंसर होगा दादर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा नृत्य की एक विशेष मुद्रा फुरहरी है? करेक्ट आंसर होगा केहरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस किस नृत्य को साजन सजना नृत्य भी कहते हैं? करेक्ट आंसर होगा केमाली नृत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोक नृत्य का राजा किसे कहा जाता है? कर्मा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गिनीज बुक में शामिल होने वाला पहला लोक नृत्य कौन सा है? तो इसका आंसर होगा कर्मा नृत्य। कौन सा लोक नृत्य एक पुरुष प्रधान लोक नृत्य है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा सेला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थापा क्या है? आंसर होगा लोक चित्रकला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निमाड़ अंचल की किस प्रसिद्ध चित्रकला में चांद, सूरज एवं स्वास्तिक की आकृतियाँ बनाई जाती है? करेक्ट आंसर होगा जिरोती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में पगलाया किस अंचल की लोक चित्रकला है? करेक्ट आंसर होगा निमाड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस चित्रकला का उद्देश्य घर में आने वाली बाधाओं और संकटों को रोकना है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा सवनाही। That means Madhya Pradesh में जो चित्रकला बनाया जाता है उनका उद्देश्य है बाधाओं और संकटों को रोकने से बचाता है, ऐसा सवनाही चित्रकला है जो मध्य प्रदेश में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलेबी की जोड़ का संबंध किस चित्रकला से है? करेक्ट आंसर होगा संजा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संजा चित्रकला किस क्षेत्र से संबंधित है? मालवा से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालिया नाग प्रसंग का प्रदर्शन किस लोकनाट्य में किया जाता है? करेक्ट आंसर होगा रास में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाथ रसी शैली का संबंध किस लोकनाट्य से है? करेक्ट आंसर होगा नौटंकी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नौटंकी नामक लोकनाट्य में प्रमुख पात्र को क्या कहा जाता है? करेक्ट आंसर होगा रंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस लोक नाटक की मुख्य विषय वस्तु सामाजिक व्यवस्था को उजागर करना है? करेक्ट आंसर होगा रास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लकड़बग्घा नाटिका प्रदर्शन मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में होता है? करेक्ट आंसर होगा बुंदेलखंड क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंटी नंबर वन है, बहलोल लोक नृत्य को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो जिंदवा के नाम से जाना जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा लोक नाटक के प्रदर्शन हेतु मंच की आवश्यकता नहीं होती है? तो हिंगोला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की लोक कलाओं में भव्य क्या है? तो लोक नाट्य, दैट मीन्स नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गम्मत लोकनाट्य किस क्षेत्र से प्रचलित है? तो करेक्ट आंसर होगा निमाड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राधा कृष्ण की प्रेम क्रीड़ाओं उनका प्रदर्शन किस लोकनाट्य में होता है? करेक्ट आंसर होगा रासलीला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूरी भैंस दाऊद मरघट के मसान किस लोक नृत्य से संबंधित है? तो करेक्ट आंसर होगा सवांग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक गतिविधियों का प्रदर्शन होता है। करेक्ट आंसर होगा अखाड़ा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खम स्वांग विशेष रूप से किस जनजाति का लोक नृत्य है? करेक्ट आंसर होगा कोरकू जनजाति का। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी नाइन नंबर, स्वांग किस क्षेत्र का लोकनाट्य है? बुंदेलखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छुआरा कहाँ का त्यौहार है? छुआरा कहाँ का त्यौहार है? तो करेक्ट आंसर होगा मालवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणगौर पर्व पर किस देवी देवताओं की पूजा की जाती है? तो करेक्ट आंसर होगा शिव पार्वती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोवर्धन पूजा कब की जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा दीपावली के दूसरे दिन में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेघनाथ पर्व कौन से आदिवासी आदिवासी लोग मनाते हैं? करेक्ट आंसर होगा गोंड आदिवासी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नौरता किस अंचल की लोक चित्रकला है? करेक्ट आंसर होगा बुंदेलखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोवर्धन संबंधी बुंदेलखंड क्षेत्र की आकृति किस पर्व से संबंधित है? तो करेक्ट आंसर होगा दीपावली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की कला के संबंध में मामूलिया क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा लोक चित्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बट होली नामक प्रसिद्ध पात्र किस धातु के बने होते हैं? करेक्ट आंसर होगा कांसा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेराकोटा शिल्प के लिए प्रसिद्ध है। करेक्ट आंसर होगा मंडला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में चंदेरी प्रसिद्ध है। करेक्ट आंसर होगा साड़ियों के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबरी कुंभ उत्सव का आयोजन किस नदी में संबंधित है? करेक्ट आंसर होगा नर्मदा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संजा कुंवारी लड़कियों का उत्सव है या कितने दिनों तक चलने वाला पर्व है? तो यह सोलह दिन तक चलता है, जो संजा कुंवारी लड़कियों का एक उत्सव होता है मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नई फसल पकने में कौन सा पर्व मनाया जाता है? तो नवरात्र का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भील जनजाति के युवक युवती या किस पर्व में अपना जीवन साथी का चुनाव करती है? तो भगोरिया। डेट मीन्स भील जनजाति जो मध्य प्रदेश में भील जनजाति है, वहाँ के युवक और युवती जो है अपने जीवन साथी को चुनाव करने के लिए भगोरिया पर्व का भगोरिया पर्व में किया जाता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन 94 नंबर है, कुंवारी लड़कियों द्वारा कौन सा पर्व मनाया जाता है? तो संजा व मामूलिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्य रूप से किसानों का पर्व कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा हरियाली हरियाली हरेली, जिसे हम बोलते हैं। मध्य प्रदेश में कंघी कला आविष्कारक जनजाति मानी जाती है, तो बंजारा को वहाँ पे कंघी कला आविष्कारक जनजाति भी माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भरेवा नेक्स्ट क्वेश्चन है 97 नंबर, भरेवा शिल्प हेतु मध्य प्रदेश का कौन सा जिला प्रसिद्ध है? करेक्ट आंसर होगा बैतूल। नेक्स्ट क्वेश्चन 98 नंबर है, महेश्वरी साड़ी को स्थापित करने का श्रेय किसे दिया जाता है? करेक्ट आंसर होगा अहिल्या बाई को। डेट मीन्स महेश्वरी साड़ी जो है स्थापित किया गया था, इनका श्रेय जो है अहिल्या बाई को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन 99 नंबर है, मध्य प्रदेश में गुड़िया शिल्प हेतु कौन सा नगर प्रसिद्ध है? करेक्ट आंसर होगा ग्वालियर। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है हंड्रेड नंबर, मध्य प्रदेश में बुधनी घाट किस कला हेतु प्रसिद्ध है? करेक्ट आंसर होगा खराद शिल्प। तो गाइज ये टोटल हंड्रेड क्वेश्चन था जो मध्य प्रदेश की कला उनकी संस्कृति से रिलेटेड था, और यहाँ से आपके ADPO Exam में जो है क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और भी इससे रिलेटेड अगर आपको क्वेश्चन देखना है कला एवं संस्कृति के ऊपर तो आप कमेंट कीजिए, मैं इसका नेक्स्ट पार्ट भी बना दूंगा। और साथ में हमारे चैनल के ऊपर आपको जो सीरीज स्टार्ट हो चुका है एग्ज़ाम को लेकर, वो जीके का, वो आपको देखने को मिलेगा पार्ट वाइज पार्ट। तो इसमें आज मैंने कला एवं संस्कृति कराया है, कल जो है नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर होगा। और इसी तरह वीडियो देखने के लिए STUDY WITH ME को ज़रूर SUBSCRIBE कर लीजिए। साथ में आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अगर आप देख रहे हैं यहाँ तक तो प्लीज़ शेयर भी कर दें ताकि और भी कैंडिडेट्स हमारे चैनल से जुड़ सकें और जो है वीडियो को देख सकें, क्योंकि जो हमारा पर्पस होता है वो आप लोगों को नोट्स जो है आप लोगों को जो एग्ज़ाम के लिए प्रोवाइड करवाना होता है क्वेश्चन, तो आप इसे शेयर भी कर दें ताकि और लोग भी इसे देख सकें। तो इसलिए ज़रूर शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप के द्वारा शेयर करें और साथ में चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। Thank you so much for watching this video.